हमारे इस चैनल गंगा कैसेट को लाल बटन दबा कर सस्क्राइब करें वे घंटी के निशान का बटन दबाएं ताकि सभी नए वीडियो आप तक तुरंत पहुँचें बिलकुल मुफ्त चाह मेरे मालिक चाह पाक फरवर्तिगार अब अभी और क्या दिन देखना बागी है खाने में मुझे को जमाना हुआ खात्म अब तक ना मेरा फसा ना हुआ तो जब सुबाव उठता हूँ अपने इस तकदीर पे रोता हूँ मैं जब गुजर जाती है आधी रात तो सोता हूँ मैं यहां अपना भी जो था पराया हुआ यहां अपना जो था तक रहती है अपना यहां जड़र भी जो जो तक रुभ जो जelectा अव्यां अपना जो अमें जिन्दान में आगी हूँ कैट खाने में अमें से वसल का इक्रार करती हूँ देखती हूँ इतनी ही मुसिबे साहे के मान जाता है तो अच्छी बात है और मेरे प्यारे दुल्हन बन करी तेरी खिद मद में आई हूँ मेरे प्यारे दुल्हन बन करी तेरी खिद मद में आई हूँ तुम्हारे वसली तुम्हारे वसली की खा तिरी में योज तुर हट जा ना तुहा तु मुझ को लगा पाप करती यहां पर तु क्रौंपे हरा मानी जाओ ना आरे सीपे सिलार जी मर जाओगे यह तुम्हारी जवानी किस काम आएगी यह अपनी जवानी मेरे नाम कर दो ना क्या कहते हो पेगम साहिबा मुझे मरना तो मंजूर है लेकिन कशम है खुदा पाक की मैं पर अपने सहन सा के साथ कभी तगा डई तो सुने सीपे सलार जी सरी सरी राते मैंनू नींदी ना आये रे सरी सरी राते मैंनू नींदी ना आये बरी बड़ा तड़ी पाए रे सारी सारी राते तेरी आ कितो जवानी जुल्मी भाई हैं तेरी सूरती देखिके अखियों में सपना मेरे बस गया तेरे अखियों बें बस गया खपना तेरे ही बस ना तेरे दुआये पर जीती तुझी पर ही मर जा नींदी सताए बरी बड़ा तड़ी पाए रे सारी सारी राते मैंने क्या तुम मेरे कहना नहीं मानोगे ये आखे फूट जाए और सर भी हो जाए कलम मेरा मगर रहे वपा से हट नहीं सकता ये साबित कदम मेरा तो ठीक है मरने के लिए तयार हो जाए चल सर नीचे कर कितना जुलम सितम सहकर अभी तु मेरी बात मान जाएगा मगर तु पता नहीं किसमित्ती का बना हुआ है मेरे उपर देखता भी नहीं है आ मैं तुझे बताती हूँ मैं क्या चीज हूँ कमीने मैंने तेरे पिछे अपनी जवानी बर्बात कर दे और तुने तर्स भी नहीं खाया सर नीचा करो आज तुमारी खायरियत नहीं नमबर एक और नमबर दो और नमबर बस खबारदार हो नादरा फाहसा जान क्यों इसकी लेती है ओ बदचलन मुझको मालूम सारी हकीकत हुई मेरी इज़त का तुने उजाडा चमन आज मुझे मालूम हुआ कि तू इतना निर्दई है मने नहीं सोचा था कि तू इस तरीके से होगी लेकिन मेरी खता क्या है मैंने क्या किया है हरी अल्लाँ दिखेना गंग कैसेट वाले मुझे इलजाम पर इलजाम लगाय जा रहे है मैंने क्या किया ऐसा गुना क्या कर दिया है हराम जादी कमीनी अभी कह रही है कि अल्लाह को दुहाई दे रही है कह रही है कि मेरी खता नहीं है शिपाई इधर आओ कहिए महाराज शिपाई सालार की हदकड़ी खोल दो और यही हदकड़ी और बेडिया इस बत्चलन नादराग को पहना दो हरे जाही क्या कर रहे हो इसका लाई में तुम सोनी की चूड़िया पहनाते थे आज हदकड़ी पहना दी पहनाओंगा पहनाओंगा जरूर पहनाओंगा शिपा सालार आली जाओ शिपा सालार शाहब मैं आप से बहुत सर्मिंदा हूँ मैं इस बत्चलन बेशवा के कहने में आ गया और आपके उपर जुल्म किया मेरे वफादार शिपा सालार मेरी गलतियों को माद कर दो यहीं अली जाओ इसमें आपका कोई खुसूर नहीं था यह सब तो खुदा को मन्सूर था जबी हुआ आईए इसको इस बत्चलन को ले चलो कैद खाने में डाल दो इसका कल भरे दर्बान में फैसला होगा लाइए रात को कैद में नादराथी मिली आपके रूबरूपा वह जंजीर है जिससे फरजंद हो जाए जिन्दा मेरा मुझको बतलाईए क्या वो तद्वीर है सायन साहब कहिए साह साथ सबसे पहले चौपटिया के बलाओ उसका चौपटिया का और नादरा का जादा बारते अलाब होती है चौपट और जो हीरे वाला हार है यही तुमारी छोटी मलका के पास नादरा की पास है जहर वाला हार साहिजाजे को पहना दिया गया है ठीक कहा साह साहब हम में दरबारी चौपट को बुलाया जाए बादसा सलामत आज हमें कहे परे बुलावागा बिस्मिल्लाह रह्माने रहीं कुछ बताई हो तुमसे ही पूछना चाहता हूँ बाबा कुछ नाच्ता वागता क्या मैं कहा रहा है क्या चीज है इसी से नाच्ता कर दूँगा भी तुमारा ठीक है ठीक कहा है बताई हो मैं कह रहा हूँ हार कहा है कौन हार हीरे वाला जो माहेगीर के साथ गए थे लेके आए तो हम क्या जाने तुमको सब कुछ पता है कमबस नाला एक कही का इनके पास है नाजरा के पास लाओ जा लाओ बोदल अब जे तू नहीं भाई हरी बाबा मैं क्या दू मेरे पास क्या है अब लाओ देव ना मेरे पास क्या है ए थोटी बेगम क्या है अब लाओ देव ना क्या दू देव भाई मैं क्या दू भाई अब लाओ देव मालत तो है देती नहीं दुकादेरी मुझे कहा दे आए हम जानी ते जहां धरा है तेरे पास नहीं है मेरे देबू नहीं है हियाओ हियाओ नहीं है हियाओ नहीं है पुला दियो तेरे पास नहीं है पुला धरा हम जानते है पुला दियो नहीं है नहीं है नहीं है नहीं है पुला सेंसा हीरे कहार वर्जिलर यही है देखा अपने आखों से लाओ बच्चे को ये हार उसके गला में ठोड़ दो और जहर वाला हार हमको लाओ है चोपट हमारे पिसर कुमार को बड़ी मलका और जहर वाला हार जो गले में परा हुआ है उसको निकाल दो ये वर्जिनल हार है इसमें बच्चे की जिन्दगानी है जिन्दगी इसमें है साहिजादे की बड़ी मलका इसको पहना दो उसको निकालो शाह साहब जो कह रहे हैं कि हार बड़ल गया था ये आज वर्जिनल हार मिल गया है हम इस हार को कमर के गले में डालते हैं और हमारा पिसर जिन्दगा हो जाएगा ज्हालोरोर ये धालो जो टब गया हम इसमिल्लह ऑलहम दूल्लहर आप जाऊ कमर, जय हर वाला हर हमको बड़ला खोलना याजिर वाला हार आदू साहर को चावपटिया गले में डाल दो में चावपटिया बहुत जब्र से हाजिर हो कि एपने हाथों से हार इसके गले में छोड़ दो इसका तासीर देखिये कि 37 का तासीर है यह बें दुनिया में नहीं रहेगा हाजी साहब यहार हमका देदेव हम अपने कुकुरी के बाहिरा हूँ चाप पेखो यहार तुमको नहीं मिलेगा यहार तुमारे गले में होगा इधार आओ मैं कर आओ इधार आओ सैंसा इसार का तासीर देखा हाँ देख लिया साहब तभी तो हमारा पिसर इस दुनिया से चला गया था ठेके कोई बात नहीं इसके गले से यहार निकाल लो ओ छोटी बलकार नादरा को इतनी सजा दे दो कि कबर तक गड़क करें आओ मुहम्मदू रशूल अल्लाह जो उन डल्डा भारूंगा ना अस्सलाम अलेकूं वालेकूं सलाम बेटा बर्खोदार और सब खायरियत है ना खायरियत है सीधा उधा पायो जब बता किता है कमिना सबते पहले नादरा ने इसा किया एस दुगम ने कोई किसी का नहीं है तो इनके लिए सजा मेरी तरब से है कि कमर तक गड़ा खोदा कर गड़वा दो और सिकारी कुटों को छोड़ दो नोच नोच खा जाए यही सजा है छोटी मलका के लिए ताकि कोई आउरत कोई अपने परवार के साथ अपने बच्चे के साथ ऐसा जोर्म ना करे ठीक है शाह साहब मैंने अपनी आखों से सब कुछ देख लिया है अरे ला मेरा क्या हाल होगा सिकारी कुट्पी ना छुड़वाई यह मुझे नोच नोच की खाएंगी मैं जोर जोर चिलाओंगी बच्चा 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 मुझे माप कर दिया लिजा ऐसी गलती में दुबारा नहीं करूंगी एक दुस्मन थी तू दोस्त के भेश में बेहया ने करी है खता पर खता ना दरा को चड़ा दो आपी दार पर मौत की दे रहा हूं मैं इसको सजा इसको दार पर चर्वा दिया जाए मैं इसकी सकर नहीं देखना चाहिए तो माप कर दिजे मेरी सजा लिजा ऐसी गलती दुबारा करूंगी नहीं एक बिन्ती है मेरी ये आपसे एक बिन्ती है मेरी ये आपसे मेरी है ये तिजाई है आपसे अलिजा मुझे माप कर दिजी मैंने जितनी ही बे गलती की है दुबारा अंदा मैं गलती नहीं करूंगी मेरी गलतीयों को छमा कर दिजी अलिजा नहीं मैं कुछ नहीं सुनना चाहता हूं मैं तुझे मौत की सजाद जरूर दूगा चोपट ये बताओं मुझे अकेले जिन्दान में डाब देंगे और मुझे सिकारी कुते नोच नोच खाएंगे में तडब तडब के अकेली कैसे मरूंगे तुम भी चलो ना मेरे साथ चोटी मलिका जैसा जो करता है उस कर्म का फल तो उसे मिलता ही है अब अपनी अपनी कर्म का फल भोगना है चलो हम तुम जैसा भी हो ऐसा भोगेंगे अगर महराग फासी दिलाएंगे तो हमारी फासी होगी रिहा कर देंगे तब भी ठीक है और इस खुताहाली में इनका फरज जंद जिन्दा हुआ है लोगों को बगस दे जादा अच्छा है ऐसा कर्म हम कभी नहीं करेंगे आज से अब तुबह करते हैं की नादरा की शकल तक मैं नहीं देखना चाहता हूं शिपाही इसको ले जाओ और फासी पे चड़ा दो और इसकी लास को शिकारी कुत्तों से नचुआ के खिला दो शाहें साहब कहिए साहब क्या कहना चाहते हैं अब तुम्हारा पिसर जिंदा हो गया है देनार मंगवाओ उसके हाथे सो हमको दिल वायो ठीक है साहब हम देनार मंगवाते हैं मेरा समय हो गया है जाने का और आपको बक्सीश में देते हैं शिपाही देनार मंगाई जाए और साहब को दे दिया जाए देना में खुदा पे आए बाबा हिम्मत हो अगर कुछो तेरे भी फानी तु है फानी दुनिया फानी तु है फानी दुनिया कुछे लेना हो ले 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 बड़ी मलका हा लिजां कहिए क्या बात है आज मेरा अलाद मुझे फिर मिल गया असाह साब की भुराद्धी पूरी हो गई आज मेरा कमर मिल गया समझो कि पाक परवर्दिगार ने मुझे सब कुछ दे दिया है बेटी आलमारा आलमारा उठाई मुझे बहुत आज करता कमर से हूँ सादी तेरी या खुदा दोन खुशिस जहां में रहें ओ है बेटा मेरा ये है पेटी मेरी शिपे सालार कि जेल में सक्तियां पर सहीं सक्तियां फिर भी तुने नहीं की जराशी करम तुमने हुर्मत बचा ली सेंसा की तु है साने मफा तु है साने मफा सेंसा का आडर है कि हमारे बच्चों का निकाह कर दिया जाए चलो शिपे सालार साहब होकम कीजी आ लिजा आज हम इन दोनों बच्चों का निकाह करवाते हैं जैसी आपकी मर्जी आ लिजा पड़ी मलका कहिए आली जान निकाह तो हो गया ठीक है हम सब महर में चलते हैं और शादी की सालगिरा और शादी मबारक बात दी जाएगी हमारा कमर अब ये सल्तन्न समालने लायक हो गया है आज ही हम ये तक्त और ताज कमर को देना चाहते हैं टीक है लिए दिय whale कर दो कर दो अब जान ये ये खुशी हमको आपने दिया है क्यों नहीं मेरे लाल जैसा आप कहेंगे हम आपकी सारे पर हर पहलो आदर करेंगे जो कहेंगे हम वही करेंगे ठीक है बेटा हमें तुमसे यही उमीद है कि जब तक मैं बात सा रहा मैंने इंसाफ किया मैं यही उमीद करता हूँ कि तुम भी हमारी तरह इंसाफ करते रहना ठीक है मैं इसा ही करूँगा जैसे आप करते रहे और आज आज इस खुशी में ये हमारे सुबह सालार जैसे पहले थे वैसे आज भी रहेंगे हम इस खुशी में चल के सभी कोई इरकी उर्दी दिया जी जाए और खुश्याली बनाओ सब कोई चल आओ